नमस्ते, मैं हूं डॉक्टर शिवानी पाइनेनी, फिजिशियन और डायबिटोलॉजिस्ट। आज हम diabetes में एक इंपॉर्टेंट बात के बारे में बात करेंगे। ये है डायबिटीज़ रिवर्सल। एक बार diabetes आता है तो वो आ, कम होगा कि नहीं, क्यूर कर डायबिटीज़ को क्यूर कर सकते ही कर सकते हैं या नहीं। दवा एक बार स्टार्ट करेंगे, एक बार लेना शुरू करेंगे तो ये ज़िंदगी भर लेना पड़ेगा या बंद कर सकते हैं। अगर बंद कर सकते हैं तो कब कर सकते हैं, इसके बारे में कुछ चीज़ें बात करेंगे। सबसे पहली बात है, एक बार diabetes आता है, टाइप वन या टाइप टू आता है, तो टाइप वन का तो कुछ क्योर नहीं है, ज़िंदगी भर इंसुलिन लेना पड़ेगा। जब टाइप वन diabetes किसी को आता है, इसका मतलब है उनके बॉडी में इंसुलिन बनना बंद हो गया। इसकी वजह से ज़िंदगी भर उनको इंसुलिन लेने की ज़रूरत पड़ेगी शुगर कंट्रोल में रखने के लिए। लेकिन टाइप टू diabetes थोड़ा अलग है। टाइप टू diabetes क्यों आता है? हमें पता है कि टाइप टू diabetes हमारे जीवन जीवन के तरीके की गलत तरीके की वजह से आता है। ये सबसे बड़ा कारण है टाइप टू diabetes के लिए। तो ये क्यूर हो सकता है, ये कम हो सकता है कि नहीं? एक बार टाइप टू diabetes आता है तो उसको रिवर्स कर सकते हैं कि नहीं? रिवर्स करने से कर, करना नहीं है, उसको रेमिशन में मतलब नियंत्रण कर सकते हैं। सबसे पहले ये किस लिए आया है टाइप टू diabetes? हाँ, अगर फैमिली हिस्ट्री के वजह से आया है, मतलब पचास साठ साल के ऊपर जो उम्र है पेशेंट में, उनके फैमिली में already diabetes type two diabetes है, उसकी वजह से अगर diabetes आया तो sugar टैबलेट्स के टैबलेट से थोड़ा एक दो टैबलेट से हम शुगर कंट्रोल में रख सकते हैं, नियंत्रण कर सकते हैं। लेकिन रिवर्सल रेमिशन कब हो सकता है? सबसे पहले हम आजकल जैसे हमने बात किया था, टाइप टू diabetes आजकल बहुत यंग पेशेंट्स में भी देख रहे हैं, मतलब बीस तीस साल के उम्र में भी टाइप टू diabetes देख रहे हैं। ये क्यों आ रहा है? इन गलत जीने के तरीके से, जैसे कि खाना ठीक से नहीं खाना, healthy खाना नहीं खाते, तो या वजन ज़्यादा रहता है, ओवरवेट या ओबेसिटी जो बोलते हैं, या स्मोक करते या ज़्यादा ड्रिंक करते हैं, या स्ट्रेस ज़्यादा रहता है, या बिल्कुल फिज़िकल एक्टिविटी नहीं रहता, तो इन लोगों में हम बहुत ज़्यादा टाइप टू diabetes देख रहे हैं, जो भी यंग पेशेंट्स है, तीस साल के उम्र में भी ये हम टाइप टू diabetes देख रहे हैं। ये नियंत्रण कर सकते हैं दवा के बिना, ये चांस है। आ, आ, मतलब शुरू शुरू में अगर शुगर ज़्यादा आ रहते हैं तो कुछ दिनों के लिए दवा दे के एक बार नियंत्रण में आया, रेमिशन में आया तो हम दवा बंद कर सकते हैं। लेकिन ये दवा कब बंद करना पड़ेगा, कब बंद कर सकते हैं? कुछ लोग सोचते कि अभी मेरे शुगर्स कंट्रोल में है, मतलब नॉर्मल आ रहे हैं, खाने से पहले 100 से नीचे आ रहे हैं, खाने के बाद 150 140 के नीचे रह रहा है, क्या हम मैं अभी दवा बंद कर सकती हूँ? ये बहुत बहुत बड़ा डाउट है सब लोगों को। एक बार दवा लेना शुरू करते हैं और दवा के ऊपर जब रहते हैं और शुगर्स नियंत्रण में रहते हैं, कंट्रोल में रहते हैं, इसका मतलब है जो दवा आप ले रहे वो अच्छे से काम कर रहे, दवा की वजह से शुगर्स नियंत्रण में है, कंट्रोल में है। इसका मतलब ये नहीं कि एक बार कंट्रोल में आ गया तो टैबलेट बंद कर सकते। ये एंटीबायोटिक कोर्स जैसा नहीं है जो कि तीन महीने के लिए ले लिया टैबलेट, शुगर का टैबलेट, मेरा H B A one C छः सात तक आ गया, या खाने से पहले शुगर एक सौ रह रहा है, खाने के बाद एक सौ पचास रह रहा है, मैं बंद कर सकती हूँ। अगर वो टाइम पे अगर दवा बंद करेंगे तो शुगर्स फिर बढ़ जाएंगे। टैबलेट का डोज कम कर सकते हैं या बंद कर सकते हैं जब उन पेशेंट के शुगर्स लो हो रहे हैं, मतलब बहुत ज़्यादा शुगर्स डाउन हो रहा है, तभी जाके हम शुगर टैबलेट का डोज कम कर सकते हैं या बंद कर सकते हैं। और ये ये एक बार बंद करने के बाद क्या कर सकते हैं, मतलब शुगर नियंत्रण में आ गया, जैसे कि ओवरवेट के पेशेंट्स में वेट कम हो गया, हाइट के हिसाब से वेट घट गया, घटा, या खाने के तरीके बदल गया, healthy खाना खा रहे, रेगुलरली वॉक के लिए जा, जा रहे या फिजिकल एक्टिविटी करे, ये सब लाइफस्टाइल चेंजेस, जीने के तरीके बदल के एक बार शुगर्स कंट्रोल में आ, ला, ला के अब तब अगर हम शुगर्स बंद करेंगे तो उसके बाद ये जो जीने के तरीके जिसके वजह से आपके शुगर्स नियंत्रण में आए हैं वो लगातार कंटिन्यू करना, लगातार उनको जीने के तरीके, लाइफस्टाइल चेंजेस को मेंटेन करना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। हाँ, एक बार वेट लॉस हो गया, वेट घटा, उसके बाद अगर हाँ मेरा वेट घट गया और मेरा शुगर्स कंट्रोल में आ गए तो अब मैं सब कुछ भी खा सकता हूँ, फिर वेट बढ़ सकता हूँ, ऐसा सोच के अगर जीने के तरीके फिर बदल जाएंगे, फिर अनहेल्दी चीज़ें खाना शुरू करेंगे या फिज़िकल एक्टिविटी बंद कर देंगे या फिर वेट बढ़ गया तो फिर शुगर्स फिर बढ़ जाएंगे। तो इसलिए एक बार रेमिशन में आ गया, रिवर्सल जो आपको आप बोलते हैं, एक बार शुगर्स कंट्रोल में, नियंत्रण में आ गए तो इसके बाद भी जो आपके जीने के तरीके हैं, healthy जीने के तरीके हैं, उसको मेंटेन करना और वजन नियंत्रण में रखना, वजन कंट्रोल में रखना और आ, जैसे स्मोकिंग, ये जो अनहेल्दी लाइफस्टाइल हैबिट्स है उसको कंट्रोल में रखना, उसको नियंत्रण में रखना बहुत इम्पोर्टेंट है, ताकि आप फिर से आपके शुगर्स ना बढ़े, फिर से आपको दवा लेने की ज़रूरत पड़े और फिर से आपके शुगर्स आउट ऑफ कंट्रोल हो जाए। तो एक दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है जी। जब कब हम रिवर्सल कर सकते हैं, कब हम रेमिशन में जा सकते हैं शुगर के डायबिटीज़, जब आपके लाइफस्टाइल चेंजेस करेंगे, हेल्दी लाइफस्टाइल फॉलो करेंगे, वेट घटेंगे, जिन जिनमें ओवरवेट या ओबेसिटी रहता है वो वेट घटेंगे, तो हाँ आप रेमिशन में जा सकते हैं और दवा बंद कर सकते हैं। कब दवा बंद करना पड़ेगा या कब डोज कम करना पड़ेगा दवा के, एक बार शुगर्स कंट्रोल में आए तब हम शुगर्स का शुगर के टैबलेट का डोज कम नहीं कर सकते या बंद नहीं कर सकते। अगर आपके शुगर्स लो हो रहे हैं, जैसे कि नॉर्मल से लो हो रहा है, तभी जाके हम शुगर का शुगर टैबलेट का डोज कम कर सकते या बंद कर सकते हैं, या जो दवा हो या इंसुलिन हो, जब भी शुगर डाउन होते तभी हम इन डोज कम कर सकते हैं। और एक बार दवा से बाहर निकल के आ गए और आ, बिल्कुल बिना दवा के शुगर कंट्रोल में रख रहे, वो टाइम पे लाइफस्टाइल का हेल्दी लाइफस्टाइल मेंटेन करना, नियंत्रण करना, डाइट का कंट्रोल में रखना, फिजिकल एक्टिविटी मेंटेन करना, ये सारे चीज़ें इतना ही इम्पॉर्टेंट है ताकि आप फिर से जाके दवा के ऊपर डिपेंड होने का रिस्क कम कर सकते हैं और बिना दवा के आप शुगर्स कंट्रोल में कर सकते हैं।